स्वागत है दोस्तों आपका DriveSpark के एक और नए वीडियो में, और आज हम बात करेंगे skoda kodiaq के बारे में। तो ये एसयूवी हम लोगों को एक रिव्यू के लिए मिली थी और हम लोगों ने इसका फर्स्ट ड्राइव किया एंड हम लोग आपको बताएंगे कि ये एसयूवी अब कैसी हो गई है, कैसी दिखने में है, इंटीरियर्स, एक्सटीरियर्स, कैसी ड्राइव करती है, सब कुछ इस वीडियो में हम लोग आपको बताएंगे और डिस्कस करेंगे। skoda kodiaq का ग्लोबल डेब्यू हुआ था दो हज़ार सोलह में और वो इंडिया में लॉन्च हुई थी एसयूवी दो हज़ार अठारह में एंड उसी के साथ उसको एक रिफ्रेश यानी कि एक फेसलिफ्ट वर्जन मिला था ट्वेंटी ट्वेंटी में एंड उसके ठीक बाद गाड़ी को डिसकंटिन्यू कर दिया गया था B S six emission norms के चलते। तो अब ट्वेंटी ट्वेंटी टू में skoda kodiaq वापस से आई है मार्केट में एंड हम लोगों ने इसको चलाया है। तो चलिए आपको बताते हैं कि ये गाड़ी अब कैसी हो गई है। अब बात करेंगे डिजाइन और स्टाइल की, तो जो एक्सटीरियर डिजाइन है skoda kodiaq का, उसका सबसे जो हाईलाइट है सामने की तरफ वो है इसके क्रिस्टलाइन हेडलैम्प जो कि एलईडी क्लस्टर है। आप देख सकते हैं कि हेडलाइट का क्लस्टर कितना स्लीक है और उसके ठीक नीचे आपको डीआरएल की स्ट्रिप मिल जाती है एंड वही डीआरएल की स्ट्रिप कन्वर्ट होके आपका इंडिकेटर्स का भी काम करती है जो कि डायनामिक इंडिकेटर्स हैं। आप यहाँ पे और एक चीज देखेंगे कि इसको सामने की तरफ ये बड़ा सा बटरफ्लाई ग्रिल मिलता है जिसमें क्रोम के स्लैट्स मौजूद है एंड वो एक गाड़ी को काफी ज्यादा बोल्ड लुक देता है। अब बोल्ड लुक की बात करें तो आप इसका हुड नोटिस करोगे, जो हुड में जो लाइन जो क्रीजेस है वो कंटिन्यूड है। जो पुराने जो आज से दस साल पहले भी जो स्कोडा आते थे उसका जो हुड लाइन था, आप देखेंगे जो सेंटर में क्रीज है और दोनों साइड से क्रीज है वो ऑलमोस्ट सिमिलर है, काफी शार्प कर दिए हैं लेकिन उनका डिजाइन चेंज नहीं हुआ है। ये जो है गाड़ी को सामने से काफी ज्यादा बोल्ड और मस्कुलर लुक देता है एंड उसी के साथ आप देखोगे कि जो फॉग लाइट मौजूद है वो हेडलाइट के ठीक नीचे है एंड वो भी एलईडी यूनिट्स है। एंड आप अगर नोटिस करोगे कि इसका जो ये अभी जो नया कोडियाक है इसका जो नीचे का बम्पर है आगे का वो थोड़ा सा ट्वीक्ड है, यानी बम्पर चेंज किया गया है और ज्यादा स्पोर्टी किया गया है। उनके सामने जो ये फ्रंट लिप है वो काफी ज्यादा अग्रेसिव है। तो ये ओवरऑल जो फ्रंट एंड है गाड़ी का आप देख सकते हैं, this has become much more muscular, bold and fantastic looking. अब चलते हैं गाड़ी के साइड की तरफ। तो साइड की तरफ आप नोटिस करोगे कि इसको मिलता है ये multi spoke dual tone अठारह इंच के अलॉय व्हील्स जो कि गाड़ी के ओवरऑल साइज को काफी अच्छे से कॉम्प्लीमेंट कर रहे हैं। तो ये जो आप देखेंगे कि गाड़ी में साइड क्लैडिंग भी मौजूद है, तो ये जो है गाड़ी को और भी ज्यादा थोड़ा सा रगेड और मस्कुलर फील देता है। एंड उसी के साथ आप एक और चीज नोटिस करेंगे कि इसकी जो बॉडी लाइंस और क्रीजेस हैं ये ऑल the way headlight से चालू हो रही है और टेल लाइट को एंड हो रही है और रैप्ड अराउंड हेडलाइट और टेल लाइट से, जो कि गाड़ी को एक बहुत ज्यादा अच्छा लुक देते हैं। एंड उसी के साथ आप देखोगे कि ये जो क्रोम भी मौजूद है गाड़ी में, तो क्रोम विंडो ट्रिम के चारों तरफ मौजूद है। इनफैक्ट आपको ब्लैक एलिमेंट में सिर्फ इसका बी पिलर मिलेगा, जो कि आप देख सकते हो कि is finished in gloss black. उसी के साथ आपको मिलता है body coloured O R V M, उसमें इंटीग्रेटेड इंडिकेटर एंड क्रोम की स्ट्रिप जो है डोर के हैंडल बार में भी मौजूद है। आपको ऊपर की तरफ एक फंक्शनल रूफ रेल मिल जाएगा एंड उसी के साथ एक शार्क फिन एंटेना भी। एंड ऊपर आप देख सकते हैं आपको मिलेगा एक पैनोरामिक सनरूफ। तो अब बात करेंगे गाड़ी के रियर एंड के बारे में। तो रियर एंड में आप देख सकते हैं इसको रैप अराउंड टेल लाइट्स मिलते हैं। इनफैक्ट टेल लाइट्स जो है स्प्लिट है दो में, आधा यूनिट जो है बॉडी में है, आधा यूनिट जो है आपका बूट में है। एंड पीछे आपको टिपिकल स्कोडा का लोगो नहीं मिलता है, बल्कि आपको ये स्कोडा की बैजिंग मिलती है जो बूट के अक्रॉस रन करती है एंड वो काफी अच्छी लगती है। और उसी के साथ नीचे की तरफ आप बम्पर के हिस्से में देखेंगे आपको मिलेगा क्रोम का फिनिश जो कि ज्वाइन हो रहा है पूरा। आप यहाँ पे भी देख सकते हो कि इसमें आपको रेयर व्यू वाइपर मिलता है वॉशर के साथ एंड ऊपर की तरफ एक स्पॉइलर मिलता है जो कि बूट लिड में लगा हुआ है। और उसी के साथ आपको कोडियाक की बैजिंग मिलेगी बूट के लेफ्ट साइड में एंड राइट साइड में आपको फोर बाय फोर की बैजिंग मिलती है। तो दोस्तों अब चलते हैं हम लोग गाड़ी के इंटीरियर की तरफ। तो आप जैसे ही आप इंटीरियर में स्टेप करेंगे आप नोटिस करोगे कि बहुत ज्यादा स्पेशियस कैबिन है। इनफैक्ट ये जो बड़ा पैनोरामिक सनरूफ है जो मैं बाहर से आपको बोल रहा था, ये अंदर से आप देखोगे तो this actually makes the cabin look way bigger, क्योंकि ये पूरा है आगे से लेके पीछे तक मौजूद है और ये मतलब बहुत ज्यादा एरिया और बहुत ज्यादा कैबिन का स्पेस जो है बढ़ा देता है। एंड आप नोटिस करोगे कि जो इंटीरियर्स है वो डुअल टोन में फिनिश्ड है। आपको बेज और ब्लैक का फिनिशिंग मिल जाएगा जो कि एक बहुत ही अच्छा कॉम्बिनेशन है। और उसी के साथ आप सीट देखेंगे ये फिनिश्ड है ये बेज कलर में, जो कि काफी अच्छा लग रहा है। काफी ज्यादा कंफर्टेबल सीट्स है। In fact seats are twelve way adjustable and इसमें आपको ड्राइवर के लिए तीन मेमोरी ऑप्शन भी दिया गया है। ऑब्वियसली ये एल एन के वेरिएंट है तो इसमें सीट्स कंफर्टेबल होंगे एंड आपको एल एन के का बैजिंग भी मिलता है इसमें। तो अब बात करेंगे इसके डैशबोर्ड की। तो डैशबोर्ड पे आप फिनिश देख सकते हैं। सबसे पहले जो नोटिस करेंगे आप वो है इसका टू स्पोक स्टीयरिंग व्हील, जो कि बहुत ही अच्छा लगता है। इनफैक्ट उस पर जो स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स है वो काफी अच्छी तरीके से प्लेस्ड है एंड काफी अच्छे मटेरियल से भी बने, उसमें बहुत सारा क्रोम मौजूद है जो कि एक गाड़ी को एक प्रीमियम फील देता है। एंड उसके साथ आपको कैंटॉन का एक ट्वेल्व स्पीकर का एक साउंड सिस्टम मिलेगा जो कि छह सौ पच्चीस वॉट्स का है एंड एक सबवूफर के साथ आता है, जो कि आप गाना सुनते हैं तो it is absolutely mind blowing the sound quality of the sound system.
उसके साथ उसमें कई और ज़्यादा ऑप्शंस हैं अवेलेबल, जो कि गाड़ी के डिटेल्स या फिर आपको कोई भी सेटिंग चूज करनी है, there is a lot of information जो आपको इंफोटेनमेंट सिस्टम से मिल जाएगा। इंफोटेनमेंट सिस्टम के ठीक नीचे आपको क्लाइमेट कंट्रोल मिलेगा, आपको डुअल जोन क्लाइमेट कंट्रोल मिलता है एंड जो नॉब्स हैं वो आपके जो इधर एंड के नॉब्स हैं जो लेफ्ट और राइट में, वो आपका टेम्परेचर कंट्रोल करने के लिए, बीच वाला आपका फैन स्पीड के लिए है एंड कई सारे बटन्स और हैं ऊपर और नीचे की तरफ जो कि काफी सारी चीजें करते हैं, जैसे कि auto start stop, park assist, lock unlock, passenger airbag, काफी सारे ऑप्शंस हैं इसमें, हजार्ड लाइट। तो ये सारे बटन्स जो हैं ठीक आपके इंफोटेनमेंट सिस्टम के नीचे मौजूद है, इनफैक्ट गियर लीवर के आगे की तरफ। अब अगर कंफर्ट और प्रैक्टिकलिटी की बात करें तो गाड़ी काफी स्पेशियस है, काफी स्टोरेज स्पेस अवेलेबल है गाड़ी में, बहुत सारे कप होल्डर्स हैं, जगह जगह पे चीजें रखने के लिए हुक्स अवेलेबल हैं एंड यही सब चीजें जो है एल एन के वेरिएंट को काफी लग्जरी बनाता है। और एक और चीज दोस्तों, जो आगे की जो दोनों सीट्स हैं ड्राइवर और को पैसेंजर की, वो दोनों सीट्स हीटेड और कूल्ड है, मतलब उसमें वेंटिलेटेड सीट्स हैं जो कि हीट और कूल्ड दोनों ऑप्शन अवेलेबल है आपके पास। और उसके साथ उसके एक स्पीड भी, जिस स्पीड में आपको जितना चाहिए उतनी हवा निकलेगी सीट के अंदर से, यानी उतना ठंडा या उतना गर्म करेगा, तो वो एक बहुत अच्छा फीचर है। और उसी के साथ मैं आगे बोला था आपको डुअल जोन मिलेगा, आगे की तरफ डुअल जोन है, पीछे की तरफ एक और जोन क्लाइमेट कंट्रोल है आपको जो पीछे की तरफ है, तो यानी गाड़ी में आपको total three zone climate control मिलता है, आगे की तरफ दो और बीच में एक। जो आपका पीछे की तरफ यानी जो सेकंड रो में है वो लगा है, उसमें आपको फीचर्स मिलेंगे जैसे कि टेम्परेचर एडजस्ट करना और फैन स्पीड एडजस्ट करना सेकंड रो के लिए, जो कि कंप्लीटली सेपरेटली आप इसको एडजस्ट कर सकते हैं। अब पीछे की जो दोनों सीट्स हैं उन दोनों सीट्स में आपको एक फीचर मिलता है जो कि स्कोडा बोलता है, इसको पावर नैप पैकेज बोलते हैं। वो बेसिकली these are headrest जो फोल्ड आउट हो जाते हैं एंड अंदर चले जाते हैं, तो वो जैसे ही फोल्ड आउट होगा आपका सर जो है उसमें टिका सकते हो आप, आपका सर लेफ्ट राइट नहीं जाएगा, तो आप पीसफुली सो सकते हैं गाड़ी में। उसी के साथ जो थर्ड रो है, थर्ड रो की बात करें तो थर्ड रो जो है वो बहुत ज्यादा क्रैम्प्ड है। इनफैक्ट थर्ड रो सिर्फ बच्चों के लिए काफी है because third row में जगह कम है एंड लॉन्ग जर्नी करने के लिए थर्ड रो थोड़ा ज्यादा डिफिकल्ट हो जाएगा। तो चलिए अब बात करते हैं skoda kodiaq के इंजन के बारे में। तो अब ये गाड़ी को पावर करता है एक two litre turbocharge petrol engine जो कि पावर करता है the new Octavia और सुपर्ब को भी, and it is a one thousand nine hundred eighty four C C inline four T S I unit जो कि पंप आउट करता है one eighty seven point five B H P of power and three hundred twenty N M of peak torque. And ये मेटेड आता है एक seven speed dual clutch transmission यानी कि एक seven speed D S G gear box के साथ, एंड वो गियर बॉक्स में भी आपको स्पोर्ट एंड मैनुअल मोड मिलते हैं। उसी के अलावा आपको पैडल शिफ्टर्स भी मिलते हैं जो आपको गियर शिफ्ट करने में बहुत ईजी, आपको हैंडी आता है। परफॉर्मेंस की बात करें तो जीरो टू हंड्रेड ये एस यू वी करती है सेवन पॉइंट फाइव सेकंड्स में जो कि बहुत ही अच्छी टाइमिंग है। एंड टॉप स्पीड अगर बोलेंगे तो दो सौ किलोमीटर्स के ऊपर है इस एस यू वी की टॉप स्पीड। हम लोगों ने टेस्ट नहीं किया है बट क्लेम करते हैं कि एस यू वी दो सौ के ऊपर जा सकती है। तो बात करते हैं सस्पेंशन की, तो ये एल एन के वेरिएंट में आपको इलेक्ट्रॉनिक स्ट्रट मिलेंगे जो कि जो डैम्पनिंग है गाड़ी का वो इलेक्ट्रॉनिकली कंट्रोल करता है। राइट आपको जो गाड़ी का हाइट है, राइड हाइट इंक्रीज और डिक्रीज नहीं करेगा, बट मोड के हिसाब से गाड़ी में जो डिफरेंट मोड्स हैं, जैसे कि आपको स्पोर्ट्स में जो है सस्पेंशन और ज्यादा स्टिफ हो जाएंगे ताकि बॉडी रोल हल्की कम हो जाए गाड़ी में और गाड़ी अच्छे से कॉर्नर कर सके। तो वो उसके वजह से जो है अडेप्टिव जो सस्पेंशन है वो काफी अच्छे हैं। बम्पी रोड्स में आपको आराम से गाड़ी में अंदर की तरफ ज्यादा आवाज आती नहीं because suspension आप सॉफ्ट भी कर सकते हैं, थोड़ा सा स्टिफन अप भी कर सकते हैं। एंड उसी के साथ ये जो अलग अलग ड्राइविंग मोड्स दिए गए हैं गाड़ी में, जो कि है आपको छह ड्राइविंग मोड मिलेंगे, जो कि है eco, comfort, normal, sport, individual और स्नो। एंड ये स्नो because obviously ये फोर बाय फोर है तो इसको चारों व्हील में इंडिविजुअल पावर जा रहा है कंटिन्यूसली, इसमें आपको कोई अलग से लीवर नहीं मिलेगा। तो this is continuous four by four all the time. And उसी के साथ आपको ये ड्राइविंग मोड्स जो है are made more authentic by the dynamic chassis control, जो कि बेसिकली एक एक्टिव सस्पेंशन सिस्टम है। एंड उससे शॉक अब्जॉर्बर, जैसे बोला आप जैसे जैसे मोड चेंज करेंगे उसके हिसाब से वो हल्का स्टिफन या फिर सॉफ्ट कर देगा डैम्पर्स को। तो दोस्तों अब इस गाड़ी के की फीचर्स की बात करते हैं एंड एक्चुअली की फीचर्स से ज्यादा सेफ्टी फीचर्स की बात करते हैं। तो जो एल एन के वेरिएंट है उसको मिलता है नौ एयरबैग एज स्टैंडर्ड, जो कि features across all variants, three sixty degree camera parking मिलता है, park assist, multi collision brake, traction control system with anti slip regulation, anti lock braking system, roll over protection, motor slip regulation and electronic differential lock system for the four by four system. तो ये था दोस्तों the all new Skoda Kodiaq. And pricing की बात करें तो ये गाड़ी की प्राइसिंग स्टार्ट होती है thirty four point nine nine lakh ex showroom से, और जो एल एन के वेरिएंट जो हम लोग को मिला है, जो आप यहाँ देख रहे हैं, this is priced at thirty seven point four nine lakh ex showroom. तो दोस्तों कैसा लगा आपको हमारा ये वीडियो? अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज लाइक शेयर SUBSCRIBE करना मत भूलिए और ऐसे ही ऑटोमोटिव कंटेंट देखने के लिए हिंदी ड्राइव स्पार्क को फॉलो करते रहिएगा।